गनिशपिट इलाके में पैंशन का पैसा लेकर जा रहे एक 68 वर्षिय वृद को जान से मारने की धमकी देकर लूटने की घटना सामने आई है जानकरी के अनुसार गनेश्पिट एलाके में पेंशन का पैसे लेकर घर जा रहे एक 68 वर्षिय सुरेंद गोड़ बोले को आरोपी अकबर उर्फो भुरिया सलीम शेक ने मालने की धमकी दे कर उनसे नकत 1000 रुपे छीन कर मौके से फरार हो गया पुलिस के नुसार समतनगर भंडारा निवासी सुरेंद गोड़ बोले ने गनेश्पिट थाने में इसकी शिकायत की है सुरेंदर दसफरवरी को सुबह करीब 10 बचे गनेश्पिट सित जाधव चौक के पास फायर ब्रिगेड ऑफिस के सामने से पेंशन के पैसे लेकर जा र सुरेंदर के शोर मचाने पर भाग रहे आरोपी को लोगों ने व यातयात पुलिस कर्मियों ने धर दबोचा उसकी धुनाई करने का प्रयास किया वहीं आरोपी को गनेश्पिट पुलिस के हवाले कर दिया गया पुलिस ने धारा 300 बयानों के तहत मामला दर्च कर उसे गि जालेले आए लाइबरियन मुनुन काम करत होते आनि सते पेंशन ओर देंचे चालो आए तर ते बर्याद उसा पसुन जेमसे ते उपचर कामी आदे अस्ताना त्या टिकान तेनी जातु चोकातुन काही पईशे काल लेते जवापास साड़ी चार आदर रुपें तेनी काही जबरिन जो पासे 1,000 रुपे चोरी केले ते आश्री माइटी मियाली कि तेनी आवज दिला तकरदारेन नी मोटे प्रमनाद आवज दिला अलड़ लड़ केले तिता 1,800 लेले अमचे पोलीस यानि ततका तिता जान तेंचे दकर गेतली आनि तो आरोपी आई तर जो ना लेला है तेचा और या पुर भी सोनेगाव, गनेश पेट, सिताबलडी इते आश्रा प्रकरचे घरपुडी जी गुने दाकला स्लेज दिशना लेला है याचा अर्था जो शराइक गुने करा है या पुर इतो हद्दपार सोदा होता तो सद्या डोल वाज वेज काम गुजरवाड़ी आए गनेश पेट हदी में जराना रहा है इसमाहे इन बीसीन न्यूस के लिए अकलेश भादवच के साथ अकसा अंसारी की रिपोर्ट